स्टेज पर salman khan हो और कोई Abhishek जीत जाए, ऐसा कभी हो सकता है क्या? सल, मियां सलमान भाई के आगे एक जगह Abhishek और एक जगह कोई और कंटेस्टेंट हो, क्या Abhishek जीत जाएगा? पॉसिबल ही नहीं है। सलमान सर के लिए तो Abhishek को जिताना नामुमकिन है। ये बातें हमारी तरफ से नहीं कही जा रही, ये बातें हैं जो सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रही हैं। मुनव्वर फारूकी सीजन 17 के विनर बन गए हैं Bigg Boss सीजन 17 के, और उनके जो ऑपोजिट थे वो abhishek kumar थे और उन्हें लेकर अब काफ़ी बातें हो रही हैं। मतलब जैसे ही Bigg Boss 17 एंड हुआ, पता चल गया कि विनर कौन है, तो यहाँ पर बहुत सारे मीम्स भी बनने लगे और कहीं ना कहीं कुछ एक्स, अ, कह लीजिए कंटेस्टेंट्स थे वो भी सामने आए और उन्होंने अपनी अपनी बातें कही। जैसे कि ये जो बात हमने स्टार्टिंग में बोली है वो अभिषेक मल्हान ने ही शुरू की है। वही अभिषेक मल्हान जो Bigg Boss OTT 2, अ, में आए थे और एक साइड पे एलविश थे, एक साइड पर अभिषेक मल्हान थे और एलविश यादव जीत गए थे। यहाँ पर अब ज़्यादा बातें इसलिए हो रही हैं क्योंकि Abhishek इसलिए ट्रेंड में आ रहे हैं क्योंकि, अ, देखा गया है कि Bigg Boss OTT 2 हुआ था तो उसमें Abhishek थे, वो नहीं जीते थे। अब यहाँ पर Bigg Boss 17 हुआ है तो एक साइड पर abhishek kumar थे, दूसरी साइड पर मुनव्वर फारूकी थे, तो अगेन जो Abhishek थे वो नहीं जीते। तो लोग कह रहे हैं कि salman khan को Abhishek नाम के, अ, जो व्यक्ति हैं उनसे प्रॉब्लम होती है। और यहाँ पर अभिषेक मल्हान ने भी कुछ इसी तरह का ट्वीट किया और उन्होंने लिखा है कि सलमान भाई के सामने कोई Abhishek नाम का व्यक्ति तो जीत ही नहीं सकता है कभी, और Bigg Boss 18 में अगर आना है तो आयुष्मान नाम से आना पड़ेगा। और उसके बाद एक के बाद एक लोगों ने यहाँ पर कमेंट करने शुरू कर दिए और कहा कि अब salman khan को कौन समझाए कि वो, वो वाले अभिषेक बच्चन नहीं है, ये अब वो दूसरे वाले Abhishek है। देखा जाए तो ये ट्रेंड इसलिए भी करने लगा है क्योंकि हम सब जानते हैं कि कहीं ना कहीं, अ, सलमान सर को Abhishek, अ, वही अभिषेक बच्चन से थोड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि, अ, देखा गया है कि अभिषेक बच्चन की वाइफ या ऐश्वर्या राय, ऐश्वर्या राय और salman khan का एक ऐसा रिलेशन था जिससे हम सब वाकिफ़ हैं और उसके बाद ही, अ, salman khan पर कई ऐसे मीम्स भी बने हैं जिसे लेकर, अ, अ, बहुत ज़्यादा मतलब देखने को मिला है कि सोशल मीडिया पर हलचल रहती है। जैसे ही कोई, अ, खबर आती है सलमान सर से जुड़ी हुई या ऐश्वर्या राय से जुड़ी हुई तो बीच में ऐसे मीम्स ज़रूर बनते हैं। और अभी भी कुछ ऐसा ही हो रहा है। Bigg Boss 17 का विनर तो अनाउंस हो गया है, लेकिन उसके बाद ऐसी बातें सामने आ रही हैं। अभिषेक मल्हान ने खुद बोला है कि सलमान सर सामने और कोई Abhishek नाम का तो पर्सन जीत ही नहीं सकता, अगली बार आना पड़ेगा तो नाम बदल कर आना पड़ेगा।
और ऐसा ही लोग कह रहे हैं। लोगों के दिल में ये है कि यार सच में यार सलमान सर तो कभी अभिषेक नाम के बंदे को जीतने ही नहीं देंगे, या सलमान सर के सामने आप अभिषेक को लाकर खड़ा कर दो, जितने भी सीजन में लाकर खड़ा कर दो, वो नहीं जीतेंगे। यार तो कोई कह रहा है कि सलमान सर वो वो वाला अभिषेक नहीं है, वो दूसरे वाला अभिषेक है, हम उसे पसंद करते हैं, उसे जिता देना था। फिलहाल Bigg Boss 17 का जो विनर है वो सामने आ गया है और मुनव्वर फारूकी वो विनर है। अभिषेक जो है, लोगों ने काफ़ी वोट्स किया, लोगों ने काफ़ी प्यार दिया, वो एक विलन बन के आए थे, लेकिन मतलब एक विलन की तरह दिख रहे थे क्योंकि वो काफ़ी पोक कर रहे थे, या आप कह लीजिए कि काफ़ी उनका एग्रेसिव नेचर था, एग्रेशन से भरे हुए थे, छोटी-छोटी बातों पर उनको गुस्सा आ जाता था। लेकिन वो एक विलन से हीरो बने जब उन्होंने समर्थ को थप्पड़ जड़ा। उसके बाद लोगों ऐसा लग रहा था कि लोग उन्हें पसंद नहीं करेंगे, लेकिन लोगों ने कहा कि एक और मार, एक और मार। सलमान सर ने बोला था, ऐसा लगा था एक और मार, एक और मार। यहाँ पर फिर देखा गया कि अभिषेक को लेकर फैन फॉलोइंग बहुत ज़्यादा बढ़ गई, लोग उन्हें पसंद करने लग गए और भी तमाम चीज़ें सामने आई। और लेकिन फिर भी बहुत सारी कोशिशों के बाद, फैंस की कोशिशों के बाद अभिषेक तो नहीं जीते, लेकिन मुनव्वर जीत गए हैं। फिलहाल जो ये चल रहा है सोशल मीडिया पर अभिषेक को लेकर कि सलमान खान कभी अभिषेक को नहीं जीतने देंगे। फिलहाल आपको क्या लगता है कि abhishek kumar ज़्यादा डिजर्विंग थे मुनव्वर से, या फिर जो मुनव्वर हैं अब वही डिजर्विंग विनर थे Bigg Boss 17 के? आपका क्या कहना है वो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और तमाम इसी और जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहिएगा।